दोस्तों, क्या आपके भी play Store में आपको यही प्रॉब्लम दिखाई देता है? जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारे पास स्क्रीनशॉट है। मैंने कल अपने play Store पर बहुत सारे एप्लीकेशन को अपडेट किया था एक साथ। यहाँ पर देखेंगे हमारे पास 14 एप्लीकेशन है जो मैंने अपडेट के लिए लगाया था, लेकिन सारे के सारे एप्लीकेशन ये पेंडिंग में लगे थे, कोई भी एप्लीकेशन हमारा अपडेट नहीं हो रहा था। तो आखिरकार इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं अपने यानी कि अपने Play Store एप्लीकेशन के अंदर, और आपके सारे एप्लीकेशन अपडेट होना स्टार्ट हो जाएं। लेकिन अब आपको दिखाते हैं, चलते हैं अपने Mobile फ़ोन के play Store पर और यहां पर आपको दिखाते हैं कि अब हमारे एप्लीकेशन सारे के सारे अपडेट हो चुके हैं या नहीं। हम मैनेज ऐप्स पर क्लिक करेंगे, यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट का, हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अभी हमारे पास हमारे सारे एप्लीकेशन दिखाई देंगे कि हमारे फ़ोन में कितने एप्लीकेशन के अंदर अपडेट आया हुआ है। तो थोड़ा सा हमें इंतजार करना होगा, थोड़ा नेटवर्क जो है वो हमारा स्लो चल रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे सिर्फ हमारे तीन एप्लीकेशन के अंदर अपडेट आया हुआ है। अगर हम अपडेट ऑल पर क्लिक करेंगे तो हमारे सारे एप्लीकेशन अपडेट होना स्टार्ट हो जाएंगे। जैसा कि आप लाइव देख सकते हैं, कोई भी हमारे पास प्रॉब्लम नहीं आती है। हमारा ये वाला एप्लीकेशन अपडेट होना स्टार्ट हो चुका है और हमारे सामने पेंडिंग का प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, लेकिन आपके पास आ रहा होगा तो इसे आप कैसे सही करेंगे, मैं यहाँ पर आपको कम से कम दो या तीन सेटिंग बताएंगे जिन्हें आपको चालू करना होगा, फिर आपका ये प्रॉब्लम कभी भी दिखाई नहीं देगा। जैसा कि मैंने आपको लाइव दिखाया हुआ है कि हमारे एप्लीकेशन अपडेट होना स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ से आप बैक आ जाइए। बैक आने के बाद सबसे पहले अपने Mobile फ़ोन में जो आपका एरोप्लेन मोड है उसे आपको चालू करना होगा। कभी-कभी दोस्तों क्या हो जाता है कि हमारे Mobile फ़ोन में जो हमारा इंटरनेट होता है वो अच्छे से काम नहीं करता है, तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा एरोप्लेन मोड। अब आप इसे चालू कर देंगे। जैसे आप इसे चालू कर देंगे, चालू करने के बाद फिर आप इसे एक या दो मिनट के बाद बंद कर देंगे तो आपका जो इंटरनेट होगा वो आपका रिफ्रेश हो जाएगा और आपका इंटरनेट काम करना स्टार्ट कर देगा। और आपको दूसरा तरीका ये है कि आपको ये चेक कर लेना होगा, कहीं कभी-कभी हो जाता है कि हमारे सिम में हमारा इंटरनेट ही खत्म हो जाता है। जैसे हमें एक जीबी या डेढ़ जीबी या हमें ढाई जीबी डेटा मिलता है, वो हमारा सारा डेटा खत्म हो जाता है और हम अपने किसी भी एप्लीकेशन को अपडेट करने के लिए जाते हैं तब हमारा एप्लीकेशन अपडेट नहीं होता है। तो हमारे मन में ये प्रश्न आता है कि यार हमारा अपडेट क्यों नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि आपका डेटा खत्म हो गया है, तो आपको अगले दिन प्रयास करना होगा, आपको अगले दिन जो डेटा मिलेगा फिर आपका अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा। कभी-कभी ये भी आपसे गलती हो जाती है और आप चेक नहीं करते हैं। लेकिन अगर आपका फिर भी नहीं होता है तो आप यहां से बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अपने Play Store पर लॉन्ग प्रेस करिए। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आई बटन मिलेगा, ध्यान से देखिए आई बटन। अब आप इस पर क्लिक करिए, ऐप इन्फो जैसे कहते हैं, तो इस तरीके से आ जाएगा। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा Mobile डेटा का। यहां पर देखेंगे Mobile डेटा, तो आप इस पर क्लिक करिए और आपको देखना होगा कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने Mobile डेटा यहां से बंद कर दिया होगा जिसकी वजह से आपका Play Store अच्छे से काम नहीं कर रहा है और आपका अपडेट भी नहीं कर पा रहा है। तो आप अपना इंटरनेट चालू कर दीजिए और थोड़ा सा बैक आ जाइए और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज का, अब आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे मिलेगा क्लियर चेस, अब आप इस पर क्लिक करिए और आपको एक बगल में एक विकल्प मिलेगा क्लियर डेटा, अब आप क्लियर डेटा पर क्लिक करिए और यहाँ से आप इसे ओके कर दीजिए। जैसे आप इसे ओके कर देंगे, ओके करने के बाद यहाँ से बैक आ जाइए।
बैक आने के बाद मोबाइल की सेटिंग को ओपन करिए। ओपन करने के बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा ऐप्स के नाम से या मैनेज ऐप्स के नाम से। अब आप उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सर्च बार का, अब आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको सर्च करना होगा गूगल। जैसे आप सर्च करेंगे गूगल तो आपके सामने एक सेटिंग आ जाएगा गूगल प्ले सर्विस। अब आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने गूगल प्ले सर्विस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप नीचे आएंगे, स्टोरेज पर क्लिक करना होगा। जो आपने play Store पर किया था वही आपको यहाँ पर भी करना होगा। क्लियर चेस करेंगे और मैनेज स्टोरेज पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको एक विकल्प मिलेगा क्लियर ऑल डेटा। अब आप इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ से आप डिलीट पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ से भी आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा, आप परेशान मत होना। अब यहाँ से बैक आ जाइए और अपने मोबाइल फोन को एक बार री रीस्टार्ट कर लेंगे, यानी कि स्विच ऑफ कर लेंगे। स्विच ऑफ करने के बाद फिर आप इसे आप चालू कर लीजिए और आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। बस इतना आपको करना होगा अपने किसी भी मोबाइल में, जो भी आपका मोबाइल फोन हो, कोई भी कंपनी का हो। तो मैं आशा करूंगा अगर आपने इस वीडियो को ध्यान से देखा होगा और सुना होगा तो आज आपको पता चल गया होगा। तो वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।